ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम ग्रहों की शुभ और अशुभ स्थिति के बारे में चर्चा कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज बात करते हैं दसवें भाव में मंगल की शुभ और अशुभ स्थिति की। मंगल सीधा और सच्चा चलने वाला ग्रह है। यह कुंडली में स्थापित तीसरा ग्रह है। मंगल को फारसी में मिर्रीख तथा अंग्रेजी भाषा में मार्स कहते हैं। इसका वार मंगलवार है। इसका रंग लाल है। यह पुरुष ग्रह माना जाता है। सूर्य, चंद्र, गुरु इसके परम मित्र हैं तथा बुध और केतु शत्रु हैं। यह दिन में अधिक प्रभावशाली माना जाता है। दसवें भाव में मंगल शुभ हो तो जातक परिश्रमी होता है। वह अपने परिश्रम से अपार धन संपत्ति अर्जित करता है। जातक अपने परिवार का पालन पोषण करने वाला होता है। जातक अपने बाहुबल से ख्याति प्राप्त करता है तथा परिवार का नाम रोशन करता है। जातक की संतानें आज्ञाकारी होती हैं। मंगल दसवें भाव में यदि अशुभ फल दे रहा हो तो जातक पर मंगल भारी होता है। जातक को देर से संतान की प्राप्त होती है तथा संतान भी कष्ट देने वाली रहती है। घर में चोरी होने से धन नष्ट होता है। जातक कभी-कभी अपंग भी हो जाता है। ऐसे जातकों को चाहिए कि वे पैतृक संपत्ति का क्रय विक्रय न करें। घर के किसी भी कोने में अकेले न जाएं। व्यक्तियों की सेवा करें, वृद्धों से आशीर्वाद प्राप्त करें तथा मंगल से संबंधित वस्तुएं दान करें। शैया पर न सोएं, दूध में केसर मिलाकर उसे कीकर के वृक्ष पर चढ़ाएं। कोई फलदार वृक्ष घर के अंदर लगाएं। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।